नमस्कार। कहते हैं कि गरीब पैदा होना कोई गुनाह नहीं, लेकिन गरीब मरना एक गुनाह है। आप गरीब पैदा होते हो, इसमें आपका कोई दोष नहीं है, लेकिन जब आप गरीब मर जाते हो ना, तो इसमें आपका दोष होता है। भगवान श्री कृष्ण स्वयं गीता में कहते हैं कि इंसान जब पैदा होता है ना, तो वो किस स्थिति में, किस हालात में पैदा होता है, उसका कोई दोष नहीं होता है। लेकिन जब बड़ा होता है, जब वह कर्म करता है, जब वो कर्म अच्छे और बुरे करता है, उसके लिए वो भागीदार होता है, उसके लिए वो दोषी होता है। आज एक ऐसी कहानी जो आपको झकझोर देगी, आपको रुला देगी, ऐसी कहानी मैं बताऊंगा। जो इंसान गरीबी की हालत में पैदा होता है, जो इंसान खाना खाने के लिए तरसता है, एक एक खाने के लिए, एक एक निवाले के लिए, वो इंसान आगे बढ़कर एक ऐसा मुकाम हासिल करता है ना कि आपको वो कहानी झकझोर देगी, रुला देगी। जी हां, awer mabil, आज अपन इसकी बात करेंगे। एक रिफ्यूजी कैंप में जन्मे ही है। रिफ्यूजी कैंप आप जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं बता देता हूं। रिफ्यूजी कैंप वो होते हैं जो शरणार्थी रहते हैं। जब एक देश दूसरे देश से युद्ध करते हैं और वहां से कुछ लोग भागकर दूसरे देश में जाते हैं तो उनको शरणार्थी के रूप में रखा जाता है। उनको एक खुली जगह पर टेंट बनाकर वहां रखा जाता है। वहां पर पानी के लिए लाइन लगती है, वहां खाने के लिए लाइन लगती है, वहां छोटी छोटी चीजों के लिए आपको जूझना पड़ता है। रिफ्यूजी कैंप यानी एक जेल की तरह आपको रहना पड़ता है, लोगों की दया के ऊपर आपको रहना पड़ता है। संयुक्त राष्ट्र की तरफ से पैसे मिलते हैं और उन रिफ्यूजी कैंप में लोगों को बसाया जाता है, उनको रखा जाता है। awer mabil इसी रिफ्यूजी कैंप में जन्मे और जब इनके माता पिता केन्या के एक रिफ्यूजी कैंप में रहते हैं और वहां पर awer mabil का जन्म होता है। दस साल तक वो वहां फुटबॉल खेलते हैं बच्चों के साथ में, गरीब बच्चों के साथ में। उनके मन में कहीं ना कहीं एक जज्बा होता है कि मैं गरीब पैदा हुआ लेकिन गरीब मरूंगा नहीं। दस साल तक वो बच्चों के साथ में वहां फुटबॉल खेलते हैं। फिर उनके माता पिता केन्या से फिर ऑस्ट्रेलिया जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया जाते तो awer mabil वहां पर भी फुटबॉल खेलना नहीं छोड़ते, वहां पर भी ऑस्ट्रेलिया में फुटबॉल खेलना शुरू करते थे। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत वहां आती है, उनको इंग्लिश नहीं आती। लेकिन वो अपना एक फुटबॉल बहुत ही अच्छा खेलते थे और जब वो फुटबॉल अच्छा खेलते थे ना, तो लोग उनकी भाषा के बीच में नहीं आते। धीरे धीरे फुटबॉल ने उनको इंग्लिश भी उनकी अच्छी कर दी। लेकिन awer mabil वहीं नहीं रुके। उनको पता था कि आज मेरी कंडीशन है, अगर मैं अच्छी तरह से खेला, अच्छी तरह से जोश और जुनून से खेला तो मेरी स्थिति बहुत ही अच्छी हो जाएगी। उन्होंने अपने संकट, उन्होंने अपने हिम्मत को नहीं हारने दिया, उन्होंने जोश जुनून से खेलते रहे और आखिरकार 19 साल की उम्र में ऑस्ट्रेलिया का एक क्लब है मिटीलैंड, वहां पर उनका सिलेक्शन होता है और वो बुलंदियों की राह पर पहुंचते हैं। वहां पर वो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। और आज अभी हाल ही में 2 महीने पहले ऑस्ट्रेलिया की फुटबॉल टीम की घोषणा हुई तो सारे खिलाड़ियों में किसी का भी आश्चर्य नहीं हुआ, लेकिन जब awer mabil का नाम आया उन खिलाड़ियों में तो सबको आश्चर्य हुआ कि यार वो लड़का जो एक रिफ्यूजी कैंप में जन्मा, जिसको खाने खाने के लिए भी लाले पड़े, जिसको पानी पीने के लिए रिफ्यूजी कैंप में लाले पड़े, और आज वो ऑस्ट्रेलिया की टीम में शामिल हुआ। फीफा वर्ल्ड कप के लिए जब ऑस्ट्रेलिया टीम का चयन हुआ ना, तो awer mabil भी उसमें एक थे। और awer mabil आज उस स्थिति में पहुंच गए हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने उस रिफ्यूजी कैंप को नहीं भूला। वो एक एनजीओ चलाते हैं केन्या में रिफ्यूजी कैंप के लिए। उनका भाई वो रिफ्यूजी कैंप संभालता है और वहां पर वो बच्चों को पढ़ाई करवाते हैं, वहां पर बच्चों को फुटबॉल खिलवाते हैं। उनको पता है कि जिस हालात में पैदा हुआ मैं कैसे हुआ और आज किस कंडीशन पर मैं पहुंचा हूं, आज जो मैं उस मुकाम को हासिल किया हूं, तो वो जो इतने टॉप पर पहुंच के भी उन्होंने उस रिफ्यूजी कैंप में नहीं भूला। आज भी वो रिफ्यूजी कैंप के लोगों के लिए शिक्षा की व्यवस्था करते हैं, खाने खाने की व्यवस्था करते हैं और वहाँ पर लोगों को फुटबॉल खेलने के लिए प्रेरित करते हैं वहाँ के बच्चों को। और awer mabil के भाई वो एनजीओ चलाते हैं। तो ये कहानी ऐसी है कि जब इंसान गरीब पैदा होता है तो उसका दोष नहीं होता, लेकिन गरीब मरना आपका दोष होता है। गरीब पैदा होना कोई गुनाह नहीं है। यही कहानी awer mabil की कहानी आपको प्रेरित कर सकती है, आपको सफलता के शिखर पर पहुंचा सकती है। इनके जीवन से आप सीख सकते हो कि कंडीशन आपकी कैसी भी हो, आपकी सिचुएशन कैसी भी हो, आप किसी भी सूरत में हो, लेकिन अपने सपने को, अपने लक्ष्य को मरने मत देना। अगर आपने हर सिचुएशन में 24 घंटे अगर अपने लक्ष्य को अंदर जिंदा जगाए रखा ना, तो आपका लक्ष्य आप अवश्य पाओगे एक दिन।